हेलो स्टुरेंट्स आप सभी का स्वागत हैं इस्टरी 24 उदेपुर में आज हम एक नए टोपिक लेक्ट आए हैं विदेशी व्यापर गुनक फॉरें ट्रेट मल्टिप्लायर इसके बारे में हम बढ़ेगे ठीक है विदेशी व्यापर गुनक हैं इसको हम क्या केते हैं निर बढ़ते हैं तो निर्यात उज्योगों से सम्मंदित सभी व्यक्तिति आया क्या होगी बढ़ेगी और इससे क्या होगा अर्ध व्यस्ता में वस्तों एवं सेवाँ की जो मांग है बोधपन करती हैं ठीक है और यह जो मांग होती है या यह गुनक यह प्रभाव जो है विद होनों सीमान प्रवड़तियां अगर अधिक हैं तो गुनक कामली क्यों होगा तो इस तरह के सरह नं निर्यात गुनक को कैसे परिवाषित कर सकते हैं किसी देश के नीर्यातों में परिवरतन से आय में जो परिवर्तन होता है ठीक है राश्ट्री आय में जो परिवर्तन होता है कब उस देश के निरियातों में परिवर्तन होने से तो इसके अनुपात को हम क्या केते हैं विदेशी व्यापार गुनत केते हैं ठीक है हम की जानते हैं कि जब किसी देश के निर्यात अगर बढ़ते हैं तो निर्यात उद्योक से सम्मंदित सभी व्यक्तियों की जो आय हैं वो क्या होगी बढ़ेगी ठीक है और जब आय बढ़ K equal to delta Y upon delta X जिसमें K क्या है हमारा विदेशी व्यापार गुनक तो चाहए तो ऊसको भूम ऐसे ले सकते हैं K F विदेशी व्यापार गुनक बराबर क्या हो गया डेल्टा Y आए में परिवर्तवन upon delta X निर्यातों में परिवर्तवन तो निर्यातों में परिवर्तन होने से राश्ट्रियाय में जो परिवर्तन होता है उसे हम क्या केते हैं विदेशी व्यापार गुनक केते हैं एक उधारण से समझने इसको कि हम कहे हैं कि किसी देश के जो निरियात हैं अगर निरियातों में कितनी व्रत्य होती हैं 100 करोड की निरियातों में 100 करोड की व्रत्य होने से राश्टरी आये में अगर 200 करोड की व्रत्य होती हैं तो एसी स्थिमें विदेशी व्यापर गुनक क्या होगा के एफ इक्वल टू टू अपोन हंड्रेट इक्वल टू इसका मतलब निर्यातों में व्रद्धि से आय में कितनी व्रद्धि हुई है दो गुनी ठीक है और विदेशी व्यापर गुनक का जो मान होता है वो सीमान्त बच्चत प्रवर्दी और सीमान्त आयात प्रवर्दी दोनों पर निर्वर करता है इसलिए इसको हम कैसे ले सकते हैं के एफ एक्वल टू वन अपोन एमपीएस प्लस एमपीएम जिसमें एमपीएस का मतलब क्या है सीमांत बच्चत प्रवर्ती और MPM का मतलब क्या है सीमांत आयात प्रवर्ती ठीक है तो 1 अपॉन MPS प्लस MPM बराबर क्या होता है विदेशी व्यापार गुनद ठीक है और ये दोनों मान विदेशी सीमांत बच्चत प्रवर्ती और सीमांत आयात प्रवर्ती इनके मान जितने कम होंगे विदेशी व्यापार गुनत जहें उतना ही अधिक होगा अब देखिए इस इस्तिति को हमें कुधारण के दोरा समझ लेते हैं अगर हम मालने तक किसी अर्थवेस्ता में MPS कितना है 0.3 और MPM कितना है 0.2 है और किसी देश के निरियाद जो है वो कितने बढ़ते हैं एक हजार करो तो ऐसी इस्तिति में विदेशी व्यापार गुनत कितना होगा विदेशी व्यापार गुनत हम निकाल लेते हैं ठीक है विदेशी व्यापार गुनत का जाएगा और I में कितनी व्रद्धी होगी जितना निरियाद बढ़ रहे है उसका गुनत है तो इसको हम क्या कर सकते हैं इंटू डेल्टा X कर सकते हैं ठीक है निरियाद में व्रद्धी कितनी होई एक हजार करोड की तो उससे हम multiply कर लेंगे यह यह जो हमारा formula है ठीक है उससे हम calculate कर सकते हैं कि kf equal to क्या होता है Δ e i upon delta x और यह किस के equal होता है 1 upon mps plus mpm हमको हैं पर क्या क्या होड़करा है रास्ट्रे i में कितनी व्रद्धी होगी तो यह delta x जो है वह इदर करोड की वर्द्धी होती है और MPS और MPM के मान कितने है 0.3 और 0.2 तो ऐसी इस्तिति में राष्ट्रिया में कितनी वर्द्धी होगी 2000 करोड की ठीक है क्योंकि इसमें विदेशी व्यापार गूनक का मान कितना आएगा 2 आएगा ठीक है 2 आएगा इसका क्या होता है c plus i plus x minus m होता है ठीक है इस c को हम अगर इधर लिया तो क्या बचेगा y minus c equal to i plus x plus x minus m बचेगा एदा ठीक है फिर हम क्या करते को y minus c मतलब i में से अगर हम उभोग का मुल्य माइनस कर दें तो क्या बचेगा हमारे यह जो हमारा जो M है यह किसको प्रतिशित करता है import को import को अगर हम इधर लियाते हैं तो इधर क्या हो जाएगा S प्लस M क्योंकि यह जो माइनस M है इधर आके क्या हो जाएगा प्लस M इक्वल टू इधर क्या बचेगा I प्लस X ठीके जिसका मतलब क्या हो गया बच्चत प्लस AYAT किसके बराबर होते हैं निवेश प्लस NERIYAT संतुलन की स्थिति में यह बराबर होने ठीके और निवेश जो होता है उसको हम दो भगों में बाढ़ सकते हैं एक होता है गरेलू निवेश और दूसरा होता है विदेशी निवेश ठीके निवेश के दो भागें गरेलू निवेश और विदेशी निवेश और संतुलन की स्थिति में क्या होता है निवेश और बच्चत क्या होते हैं बराबर होते हैं निवेश में कौन कौन से भाग होते हैं गरेलू निवेश और विदेशी निवेश ठीके तो i की जग हम क्या ले सकते हैं id प्लस if equal to क्या होता है s होता है ठीके अब id हमारे पास में है ठीके यह हमारा गरेलू निवेश है और विदेशी निवेश जो होता है वो किसके बराबर होता है x-m के बराबर होता है equal to क्या हो गया s हो गया id plus x हमने इधर लिख दिया minus m को हम इधर लिया है तो क्या हो गया s plus m हो गया id plus x बराबर क्या होता है s plus m होता है यह बच्चत है और यह हमारे आयात है और यह निरियात है और ये निवेश का मुलिधे, ठीक है और इंवेश कोन सा हमारा गरेलू निवेश रहेश है, ठीक है और गरेलू निवेश का मान अगर शुन्य होता है, तो यह सिस्ति में क्या होगा X equal to क्या होगा S प्लस M होगा, यह X में जो परिवर्तन है वो किसके को लोगा S में परिवर्तन और आयात में परिवर्तन ठीक है आयात में परिवर्तन और बच्चत में परिवर्तन के बरावर होगा अब हम क्या करते हैं दोनों और Delta Y का Divide कर देते हैं Delta X में हमने Delta Y का Divide कर दिया Delta S है उसमें भी हम delta y का divide कर देता है delta m है इसमें भी हम क्या करते है delta y का divide कर देता है ठीक है दोनों तरब हम क्या करते है delta y का divide कर देते है तो इस सिस्थम हमारे पास में delta x upon delta y equal to क्या होता है delta s plus delta m upon y आता है और गोना क्या होता है delta y upon delta x होता है तेके इसका अपोजिट होता है इसलिए हमने क्या कर दिया इसको उल्टा कर दिया तो क्या होगा यह डेल्टा वाई अपॉन टेल्टा एक्स यहां पर भी क्या करेंगा हम इसको उल्टा कर देंगे डेल्टा वाई उपर आजाएगा और डेल्टा एस अपॉन डेल्टा एम जाएगा ठीक है और यह क्या होता है। गुनक होता है ठीक है। विदेश लिए पर गुनक के एफ बराबर डेल्टा वाई अपॉन डेल्टा वाई किसको बताता है MPM को तो विदेशी व्यापार गुनक जो है वो क्या है आमर पास में 1 अपॉन MPS प्लस MPM ठीक है अब देखिए जो विदेशी व्यापार गुनक है उसमें क्या-क्या मार दिता ली गई है तो सबसे पहले माना गया है कि जो अर्थ व्यापार गुनक की जो अओधाना है उसमें कितने देश हैं दो देशों को सम्मिलित किया गया है और उन देशों में विदेशी व्यापार जो होता है उस पर किसे प्रकार का कोई प्रशुर्ग और संडक्षन जो है वो नहीं पाये जाता है प्रस्चुर्प और संदक्षन का अभाव होता है और अर्थ व्यस्ता में जो निवेश किया जा रहा है ठीक है जिसको हम क्या केते हैं गरेलू निवेश उसको क्या माना गया है इसमें इस्थिर माना गया है जो सार्वनिक रहे हैं वो भी इस्थिर होता है फिर अर्थ वेस्ता में जो विनी में दरपनाली वो कौन सी हैं इस्थिर विनी में दरपनाली पाये जाती हैं और फिर जो उब्वोग हैं उस पर तुरक प्रभाव जो हैं वो क्रियाशिल नहीं होता है ठीक है तुरक अर्थ वेस्ता में नहीं पाये जाता हैं और दोनों ठो रहे हैं और निर्यातों उनने क्या हैं सीधा संबंद मतलब एक देश के निरैत दूसरे डेश के आयात है या धर्छे एलिध यान्य के आयात हैं क्योंकि इसमें डू देशों की कलपना की गई है इस्पिने इस ř NE खते हैं पहले हम ते खते हैं विदेशी वियापर गुनक की आगे की और कारी के बढली का मतलब क्या हो गया प्रोसेस और दूसरा विपरित कारी करन क्या होगा पिछे क्या होगा जब अर्थ प्यश्ता के निर्याद गुनाली विपरित कारी करन या बेकवर्ड प्रोसेस तो सबसे फिर हम देख रहे हैं कि जो विदेशी व्यापर गुनाके वो फोरवर्ड आगे की और किस तरह के से कारी करता है मतलब किसी देश के निर्याद अगर बढ़ते हैं तो राज्ट्रियाए में जो वरद्धी होती हैं वो कैसे होगी तो ये जो हमारा रेखा चित्र है तेकर उसमें अगर हम देखते हैं ये जो हमारा S Y है ये किसको दर शायता है बच्चत फलन को दर शायता है ठीक है ये हमारा बच्चत फलन है और ये S प्लस M Y क्या है हमारा जो बच्चत जमा है उसका आयात के साथ में फलन है ठीक है S क्या है बच्चत जमा है और M क्या है आयात तीक है किसी देश के बर जो आयात किये जाते हैं तो बच्चत और आयात का जो फलन है वो क्या है S प्लस M Y ठीक है तो इसको हमने इसके बर प्रदेशित कर रहा है फिर किसी देश के जो गरेलू निवेश है ठीक है यह हमारा जो वक्र है वो है गरेलू निवेश वक्र है ठीक है और गरेलू निवेश वक्र और संतुरंग किस्तिती में कहां पर है इस जगे ठीक है यह संतुरंग किस्तिती है इबिंदू पर ठीक है जहां पर बच्चत और न निवेश है और यह हैं देश के निर्याद तो इसी इस्तिति में जो संतुलन किस्ति वो कहां पर है यह बिंदू पर है तो यह तो हमारी होगी यह प्रारम्ब किस्ति अब जब किसी देश के निर्याद क्या होते हैं बढ़ते हैं तो निर्याद बढ़ने से निर्यादों का जो तो एसी इस्तिती में नया जो संतुरन बिंदू है वो कहाँ पे स्थापित होता है इस E1 बिंदू पर ठीक है जहां हम देखते हैं रास्ट्रियाय का जो इस तर वो Y से बढ़कर क्या हो जाता है y1 हो जाता है तो इसी को हम क्या कहते हैं विदेशी व्यापार गुनत प्रभाव जब देश के निर्याद बढ़ते हैं कितने बढ़ते हैं डेल्टा एक्स इतने तो निर्याद बढ़ने से राश्ट्याय का इस्तर y से बढ़कर y1 हो जाता है इसे ही हम क्या कहते हैं गुनत प्रभाव कहते हैं यह आगे की और कारिकरण है और दूसरा पीछे की और कारिकरण का मतलब क्या हो गया कि जब राज्ट्रिया जो नीरियात है अगर हमारे इतने नीरियात कम हो जाते हैं तो नीरियातों कम इसे राज्ट्रिया भी क्या होगी व जब किसी देश के निरियात बढ़ते हैं तो निरियात बढ़ने से राष्ट्रियाय में जो वरद्धी हो जाते हैं यहाँ पर हमने निरियातों को कितना बढ़ाया है इतना तो जब इतना निरियात बढ़ता है तो राष्ट्रियाय कितने बढ़ जाते हैं y से y1 तो y से लेकर y और यवन जो राश्ट्रियाय में व्रध्दि होई है वोई क्या है हमारा विदेशी व्यापार गुनत प्रभाव है ठीक है अब हूं पढ़ेंगे अती नीर्यात प्रभाव ठीक है बेगवाश एफेक्ट या जिसको हम किया सकते हैं विदेश प्रती प्रभाव जब किसी देश के निरियाद या आयाद दूसरे देश की रास्ट्रियाद को प्रभावित करता है जब किसी देश के दोरा निरियाद किया जाता है या आयाद किया जाता है तो उससे क्या होता है दूसरे देश की जो रास्त्रियाय है वो प्रभावित होती है और जब उस देश की रास्त्रियाय प्रभावित होती है तो वो पुन्हा क्या करती है जो पहले वाले देश है ठीक है उसका जो विदेशी व्यापार है और रास्त्रिया है उसको प्रभावित करता है तो इसे हम क्या कहते हैं पत्ती निर्याद प्रभाव कहते हैं या विदेश प्रती प्रभाव कहते हैं ठीक है इस देश की राश्ट्रियाए क्या होगी कम हो सकती है या ज़्यादा हो सकती है और इस देश की जो राश्ट्रियाए जो कम हो रही है या ज़्यादा हो रही है वो आगे क्या करेगी इस ए देश की जो राश्ट्रियाए है जो इस देश का विदेशी व्यापार है उसको चोटा होता है तो विदेश प्रति प्रवाव क्या होगा उतना ही कम होगा ठीक है एक देश बड़ा है दूसरा देश छोटा है तो दूसरा देश अगर छोटा होता है तो विदेश प्रति प्रवाव क्या होता है उस देश के लिए उतना ही कम होगा ठीक है लेकिन हम यहाँ प बस्तों का आयात किया जाता है वो B देश के क्या होते हैं निर्यात होते हैं ठीक है बी देश के निर्यात ए देश के क्या होते हैं आयात होते हैं ठीक है तो ऐसी इस्तिमाहम देखते हैं कि अगर A देश क्या करता है गरेलू निवेश में व्रद्री करता है तो गरेलू निवे ऐगा बी देश के उपटा ठिक है अब एए ज़ुँ है वो क्या कर रहा अपने आयातों को बढ़ा रहा है ठीक है एसका मतलब क्या होगे जो भी देश उसके निर्याद क्या हूँ बढ़ेंगे और भी देश के अगर निर्याद बढ़ते हैं तो वह अगले चक्र में क्या करेंगा रास्ट्रियाय में व्रद्री करेंगा और जब भी देश की रास्ट्रियाय बढ़ेगी तो वो क्या करेंगा आयात करेंगा ठीके आयात किसे करेंगा ए देश से इसका मतलब क्या हो गया जो ए देश है उसके अब निर्यात बढ़ेंगे और जब इस देश के आयात बढ़ेंगे तो पुना जो भी देश है उसके क्या होंगे निर्यात बढ़ेंगे जब निर्यात बढ़ेंगे तो आये बढ़ेंगे तो फिर आयात भी बढ़ेंगे इसका आयात बढ़ेंगे तो वापिस ए देश की निरियात क्या होंगे बढ़ेंगे ठीके और इस तरीके से जो प्रक्रिया है वो चलती रहेगी ठीके इसी को हम क्या केते हैं विदेशी व्यापार गुनत प्रभाव केते हैं ठीके विदेश प्रती प्रभाव का मतलब क्या हो क्या एक देश की निर्याद बढ़ने से उस देश की राष्टियाय में व्रत्य होती हैं जो पुना क्या करते हैं उसके आयात बढ़ती हैं और जब उस देश के आयात बढ़ते हैं तो अन्मी देश की निर्याद बढ़ते हैं जिससे उस देश की राष्टियाय में क्या होगी बढ़ेगी और आश्टे बढ़ती हैं तो उस देश के आयात क्या होंगे बढ़ेंगे ठीके जिससे पहले देश के निर्याद बढ़ेंगे तो इस तरीके से जो ये चक्रे हों क्या होगा चलता रहेगा ठीके इस जिको हम क्या केते हैं विदेश प्रति प्रभाव केते हैं ठी यह हमारा A देश है यह देश का यह गरलू निवेश है और यह गरलू निवेश में भ्रदी है जब इस A देश के निर्याद बढ़ते हैं तो निर्याद बढ़ने से हमारा वक्र जो है ID प्लस X बन जाता है ठीक है और यह उस देश का बचत जमा आयक फलन है ठीक है यह जो वक्र है वो उपर कि सककर बन जाता है हमारा ID 1 प्लस X ठीक है, एज देश के निरियाद बनने से उसका निरियाद वक्र क्या होता है उपर खिसकर क्या बन जाता है ID 1 प्लस X संतुरान की सीडे पहले E बिन दूपर थी अब कहां पे आ जाती है E1 परिस्तापित हो जाती है एसी इस्तिती में उस देश की राश्ट्रियाई क्या होती है Y से लेकर Y1 बढ़ जाती है ठीके ए देश के निर्याद बढ़ते हैं उस देश के जो राश्ट्रियाई का इस तरह वो क्या हो जाता है बढ़ जाता है ठीके अब Penal B में हमने क्या लिया है दुसरा country है तीके दुसरा country है उसका ये गरलु निवेश वक्र है और ये है गरलु निवेश और निर्यातों का वक्र ठीके और E बिंदू जो है वो संतुलंग किस्तिती है अब जब B देश के निर्यात बढ़ते हैं तो B देश के निर्याद बढ़ने से क्या होगा उसका जो निर्याद वक्र है वो उपर किसर जाता है क्या बन जाता है ID प्लस X1 और संतुलन E बिंदू से E1 पर इस्ताफित हो जाता है जहां पर राजट्याय का इस तरह क्या हो जाता है Y0 से Y1 हो जाता है इसका मतलब क्या हो गया B देश के जब निर्याद बढ़ते है तो उस देश की राजट्याय का इस तरह भी क्या हो जाता है बढ़ जाता है ठीक है और जब B देश की राजट्याय का इस तरह बढ़ जाता है तो इससे क्या होगा पुनह जो पहला देश है ए देश है उसकी I का इस्तर क्या होगा और बढ़ेगा ठीक है अब हमने ले लिया है E1 बिंदू पर जो संतुलें किस्तिती थी ID1 प्लस X अब इस देश के जो निरियायत होंगे वो क्या होंगे बढ़ेंगे ठीक है इसे निरियायत होगा वक्र क्या होगा उपर की वो किस्तर जाएगा ठीक हम ए देश की बात कर रहे हैं तो नया जो सामने वो अब कहां प्यादा हैगा E1 से E2 पा ठीक है इसके साथ देखी आगे यह हमारा जो Y1 इस्तर है ठीक है यह वाला वो कहां पे है यह राग अब अगले चरण में क्या हो रहा अगर निरियाद बढ़ती है तो निरियाद वक्र और उपर की सक जाता है यह अगर हम इसी डाइगरामें बनाएंगे तो अब निरियाद वक्र उपर की सक के यहाँ पर आ जाता है जिससे पुना राश्टाय का इस्तर Y1 से लेकर Y2 हो जाता है उसको हमने यहाँ पर समझा रखा है Y से Y2 हो जाता है Y1 से Y2 राश्टाय हो जाती और इस तरीके से प्रक्रिया क्या होगी चलती रहेगी अब A देश की राश्टाय का इस्तर बढ़ेगा है अगले चरण में क्या होगा बीदेश की राश्टाय का इस्तर बढ़ेगा और इस तरीके से चलती रहेगी यह प्रक्रिया ठीके इसको हम क्या कहता है गुनत प्रभाव या विदेश प्रति प्रभाव कहता है